एक बड़े से जंगल में एक बंदर और एक खरगोश बड़े प्यार से रहते थे। दोनों में इतनी अच्छी दोस्ती थी कि हमेशा एक साथ खेलते और अपना सुख दुख बाटते थे। एक दिन खेलते खेलते बंदर ने कहा, मित्र खरगोश आज कोई नया खेल खेलते हैं। खरगोश ने पूछा, बताओ कौन सा खेल खेलने का मन है तुम्हारा। बंदर बोला, आज हम दोनों को आख में चोली खेलनी चाहिए। खरगोश हंस्ते हुए कहने लगा, ठीक है, खेल लेते हैं, बड़ा मजा आएगा। दोनों यह खेल शुरू करने ही वाले थे कि तभी उन्होंने देखा कि जंगल के सारे पशुपक्षी इधरुधर भाग रही हैं। बंदर ने फुर्ती दिखाते हुए पास से भाग रही लोमडी से पूछा, करे, ऐसा क्या हो गया है? क्यों सब भाग रही है? लोमडी ने जवाब दिया, एक शिकारी जंगल में आया है, इसलिए हम सब अपनी जान बचा कर भाग रही हैं, तुम भी जल्दी भा वर्ना वह तुम्हें पकड़ लेया, इतना बोलकर लोमडी तेजी से वहां से भाग गई। रिपोर्ट आज। शिकारी की बात सुनते ही बंदर और खरगोश भी दर कर भागने लगे, भागते भागते दोनों उस जंगल से काफी दूर निकल आये, तभी बंदर ने कहा, मि ठकान ही नहीं, प्यास भी बहुत लगी है, थोड़ा पानी पी लेते हैं, फिर आराम करेंगे। बंदर ने कहा, प्यास तो मुझे भी लगी है, चलो, पानी धुंडते हैं। दोनों साथ में पानी धुंडने के लिए निकले, कुछ ही देर में उन्हें पानी का एक मटका मि रिपोर्ट आड़ की देर के लिए रुका और उनकी बाते सुनने लगा। कुछ देर बाद हंस्ते हुए हाथी ने पूछा, तुम दोनों पानी क्यों नहीं पी रहे हो। खरगोश ने कहा, देखो ना हाथी भाई, मेरे दोस्त को प्यास लगी है, लेकिन वो पानी नहीं पी रहा है। बंदर बोला, नहीं नहीं भाई, खरगोश जूट बोल रहा है, मुझे प्यास नहीं लगी है, इसको प्यास लगी है, लेकिन यहां मुझे पानी पिलाने की जिद कर रहा है। रिपोर्ट आड़, हाथी यहां दृशे देखकर बोलने लगा, तुम दोनों की दोस्ती बहुत गहरी है, हर किसी के लिए यहां एक मिसाल है, तुम दोनों ही इस पानी को क्यों नहीं पी लेते हो, इस पानी को आधा-धा करके तुम दोनों पी सकते हो। खरगोश और बंदर दोनों को हाथी का सुझाव अच्छा लगा। उन्होंने आधा आधा करके पानी पी लिया और फिर ठकान मिटाने के लिए आराम करने लगे। कहानी से सीख। सचे दोस्त हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखते हैं।